नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Fantasy Gully के यूट्यूब चैनल में। ऑस्ट्रेलिया वर्सेस श्रीलंका चौथा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के लिए ये वीडियो में आपको मिलेगा अल्टीमेट फैंटेसी एनालिसिस। बता दिया जाएगा आपको कि मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड की पिचिंग कंडीशंस कैसे होने वाली है, उस हिसाब से आप अपने टॉपिक्स पिक कर सकते हैं। आपको ये भी बता दूंगा कि आपकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी कैसी रहनी चाहिए। तीन मैचेस हमने टूर्नामेंट में देख लिए हैं, हमें पता है कि ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका के कौन से प्लेयर्स हैं जो एब्सोल्यूट टॉप फॉर्म में हैं, वो सारा सब कुछ मैं आपको बता दूंगा। इससे पहले मैं आपको एनालिसिस दूं, बार-बार वही बात मैं फिर से दोहरा देता हूं कि आपको करना है दो चीजें। एक तो अपने अगर हमारा मोबाइल ऐप जो है वो डाउनलोड नहीं किया है और अभी भी वेट कर रहे हैं कि टेलीग्राम पे ही आपको टीम्स मिले, तो आप Fantasy Cricket की गेम में बहुत पीछे हैं। लिंक पे जाइए, ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन देख रहे हैं ना, वहां पे एक लिंक होगा जो हमारे मोबाइल एप्लीकेशन की ओर आपको ले जाएगा। आपको वो डाउनलोड करना है, डाउनलोड दी ऐप नाउ. और तो और आपको ये करना है कि हमारी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है यार। सब्सक्राइब करोगे, बेल आइकन दबाओगे, तभी जब भी हम यहाँ पे वीडियो अपलोड करेंगे आपको फट से नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो क्या है कि आप Fantasy Cricket की गेमिंग में आगे बढ़ते रहोगे। ऑल राइट, ये आप कर लेंगे होपफुली। कमेंट्स में हमारे साथ बात करते रहिए। Now it's time to tell you कि कौन से प्लेयर्स आपके लिए सबसे फायदेमंद होंगे। उससे पहले let's begin. Welcome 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 to the Fantasy Gully show. मेरा नाम है बाबाशीष। बात हो रही है चौथे टी ट्वेंटी आई इंटरनेशनल को लेकर। ये मैच खेला जाएगा मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड एमसीजी में, और आउट एंड आउट मेरी फर्स्ट ऑब्जर्वेशन है कि यहाँ पे batting in red ball cricket थोड़ी सी डिफिकल्ट होते आ रही है, लेकिन व्हाइट बॉल क्रिकेट में और बेहतर होती जा रही है। आप देखिए लास्ट पांच, पांच मैचेस में इस फॉर्मेट में 190 के आसपास का फर्स्ट इनिंग स्कोर बन रहा है, तो वो जो स्लोप है फर्स्ट इनिंग स्कोर का वो बढ़ते ही जा रहा है। 2020 के बाद से 2020 क्रिकेट में यहाँ पे Ballebaazi करना एकदम बेहतरीन है, तो बैटिंग के लिए अच्छा है, मैंने आपको बता दिया। कौन से टाइप के बॉलर्स यहाँ पे सक्सेसफुल रहे हैं, मैं थोड़ी सी होमवर्क कर रहा था, मुझे पता लगा कि यहाँ पे अगर आप लेग स्पिनर हैं तो आपके लिए काफी फायदा है। ज़ैम्पा का रिकॉर्ड यहाँ पे बहुत अच्छा है, तो स्पिन जरूर होता है। मैक्सवेल ने यहाँ पे आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी है, ये उनका होम ग्राउंड है ऑफकोर्स, जब डोमेस्टिक टी ट्वेंटी फ्रेंचाइजी के लिए खेलते हैं, तो उन्होंने रन्स भी बनाए, विकेट्स भी लिए हैं, तो वो तो एक डेफिनेट पिक होने वाले हैं नो मैटर व्हाट। तो उस तरीके के स्टाइल के प्लेयर्स आपको चाहिए। ये आपकी पिच एंड कंडीशंस हो गई। इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी मैं आपको बता देता हूं कि आप मीडियम इन्वेस्टमेंट के साथ जा सकते हैं। एग्जैक्टली पता है ना कि कौन से रोल्स, कौन से प्लेयर्स किधर हैं, तो आप उस हिसाब से जा सकते हैं। मीडियम इन्वेस्टमेंट डेफिनेटली करें, सेफ टीम ज्यादा खिलाएं, वो आपको पता है, वो मेरा स्ट्रेटजी है कि आप ज्यादा सेफ टीम खिलाते हो। लेकिन फिर भी मैं आपको जो थोड़े बहुत मीडियम रिस्क पिक्स और हाई रिस्क पिक्स भी आपको हमारी वेबसाइट पे भी मिल जाएंगे, लेकिन ज्यादा सेफ टीम खिलाएं, high risk medium risk teams भी आप खिला सकते हैं, उसके ऑप्शंस भी आपको मिल जाएंगे। अब वक्त आ गया है कि देख लेते हैं कि आपके टॉप पिक्स कौन होते हैं इस पर्टिकुलर मैच में। पहला नाम आपकी स्क्रीन पे आता ही रहा है जॉश इंग्लिश का, आज भी वही नाम है, क्योंकि देखिए एबिलिटी तो बहुत है इनके पास, बैटिंग नंबर भी इनको दिया गया है और होप किया जा रहा है कि ये जो एक ट्रांजिशन नहीं कहूंगा, लेकिन ये जो focus back to white ball cricket का आया है ऑस्ट्रेलिया का, जहां पे उन्होंने पिछला वाला वर्ल्ड कप जीता, उसके बाद क्या है कि ग्रूम कर रहे हैं थोड़े बहुत प्लेयर्स को कि आगे जाके वो पारी संभाल पाए, और दस्ताने लेकर तो Josh Inglis wicket keeper batsman हैं, मुझे लगता है आप इनके साथ जरूर परसिस्ट कर सकते हैं। टैलेंट है, एबिलिटी है और होपफुली आपको बड़े पॉइंट्स बना के देंगे। ये आपके कीपिंग ऑप्शन हो गए। Ballebaazi में आपके पास अब एरन फिंच आ रहे हैं। एरन फिंच जब आउट ऑफ फॉर्म थे, मैंने आपको क्या कहा था, इसी चैनल पे आपको प्रेडिक्शन मिल गई थी दो रात पहले कि एरन फिंच को पिक कर लो भाई, और होपफुली आपने हमारा चैनल अगर देखा होगा तो उनको पिक किया होगा। फिंच और मैक्सवेल दोनों ने रन्स बनाए उस मैच में, लो स्कोरिंग मैच था लेकिन फिंच के रन्स बने थे। होपफुली ये कंटिन्यू करेंगे उसी स्टाइल में, उसी अंदाज में। दूसरे बल्लेबाज आ रहे हैं जो श्रीलंका की तरफ से बहुत इंप्रेसिव रहे हैं in the recent past, Pathum Nissanka. Only problem is that कि देखिए यहाँ पे मेलबर्न में थोड़ा सा ओपन करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बॉल में थोड़ा मतलब हवे में ऐसा नमी रहता है कि बॉल थोड़ा हिलता है, तो अगर पथुम निसंका वो वाला पीरियड निकाल लेते हैं, स्पिन के अगेंस्ट अडेप्टेबल है, अच्छे शॉट्स खेलते हैं, स्क्वायर ऑफ द विकेट अच्छे हैं, no reason why he shouldn't give you points. तो ये यहाँ के श्रीलंका के टॉप ऑर्डर से, और आपके पास चरित असलंका का ऑप्शन आ रहा है। देखिए फिर से वही बात होती है, इनको ऊपर से रन्स बनाने हैं, वो बेस्ट टाइम है स्कोर करने के लिए। एक बार शायद बॉल थोड़ा सॉफ्ट होगा, यहाँ पे ग्रिप करेगा, टर्न करेगा, फिर पता नहीं आप कितने रन्स बना पाएंगे। लेकिन जब बॉल हार्ड होता है ना, वो बेस्ट चांस है यहाँ पे रन्स बनाने का, इसीलिए चरित असलंका के साथ मैं जाना चाहूंगा एज द एक्स्ट्रा बैटर। दो ऑलराउंडर है इस सेफ टीम में। सबसे पहले ऑलराउंडर नजर आ रहे हैं एश्टन एगर।
एश्टन एगर को अब देखिए, ये पहले जो थे प्राइमरी बॉलर थे, फिर बहुत दिन के लिए बल्लेबाज बन गए थे और अब ये फिर से कोशिश कर रहे हैं, is throwing the hat in the ring for being an out and out spinner. दो टीम में एज एन ऑलराउंडर प्लेस होंगे और कभी-कभी मैचअप के लिए ऊपर बल्लेबाजी कर लेंगे, लेकिन प्राइमरी रोल है लेफ्ट आर्म स्पिन करने का और उसके बाद जो बल्लेबाजी के पॉइंट्स भी देंगे वो आपके लिए भी बहुत अच्छा है। ये पहले ऑलराउंडर हैं इस लिस्ट में। दूसरे ऑलराउंडर हैं दशुन शानका। आपको पता है what to expect from Dasun Shanaka, right? कि मे बी आप इनकी बॉलिंग से आप इतने प्रभावित नहीं हुए होंगे, लेकिन बल्लेबाजी जो इनकी है वो बहुत अच्छी है। इस फॉर्मेट को काफी सूट करते हैं, जिस नंबर पे खेलते हैं वहां पे ज्यादा कुछ करना नहीं रहता है, मेरिट पे बाउंड्रीज लगाने होते हैं, तो वो गेम बड़ा अच्छा क्लियरली समझते हैं। तो दसुन शानका मेरे दूसरे ऑलराउंडर हो गए। बॉलर्स के बारे में बात करूं तो यहाँ पे आपको पांच बॉलर नजर आ रहे हैं। Adam Zampa, I am not surprise कि यहाँ पे हैं। इस ग्राउंड में एडम ज़ाम्पा का रिकॉर्ड जो है वो बहुत ही बेहतरीन है। जितने भी मैचेस आप बात करें कि इन्होंने जो डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में बॉलिंग की है, इन्होंने जितना भी इनको व्हाइट बॉल क्रिकेट में यहाँ पे मौका मिला है तो काफी प्रभावित किया है मेरे हिसाब से एडम ज़ाम्पा ने। एडम ज़ाम्पा के साथ आप डेफिनेटली परसिस्ट कर सकते हैं। अगर आपको मैं एग्जैक्टली बताऊं ज़ाम्पा के टी ट्वेंटी रिकॉर्ड के बारे में यहाँ पे, तो ये रहे उनके number. Bowling leaders in Melbourne Adam Zampa, जी हाँ, यहाँ पे इनके इनके यहाँ पे देखिए इन्होंने इकोनॉमी रेट इनका काफी अच्छा है। मेरे हिसाब से ये कंट्रोल देने वाले हैं आपको, तो आप इनके साथ जरूर परसिस्ट कर सकते हैं। इनके अलावा जो दूसरे बॉलर यहाँ पे नजर आ रहे हैं वो जॉश हेजलवुड है, कैप्टन भी बताए जा रहे हैं। देखिए लास्ट दो साल तक Josh Hazlewood T twenty cricket में उतने बेहतरीन बॉलर नहीं थे, लेकिन उन्होंने काम किया है अपने स्किल्स के ऊपर और अब ये जब नया बॉल करने आते हैं तो ऑलमोस्ट टेस्ट मैच लेंथ ही डालते हैं, आगे पिच करते हैं और try he tries to beat the bat, LBW bowled का ट्राई करते हैं। बहुत इफेक्टिव हो गए हैं नए बॉल के साथ और uh, उस हिसाब से मैं डेफिनेटली इनके साथ परसिस्ट करूंगा। हेजलवुड और ज़ैम्पा हो गया आपके पास। फिर आपके पास केन रिचर्डसन का ऑप्शन आ रहा है, जो कि हमने देखा लास्ट गेम में भी विकेट टू विकेट गेंदबाजी कर रहे थे और बॉल थोड़ा फंस के आ रहा था, जो मुझे लगता है यहाँ पे सेकेंड इनिंग्स में फिर से होगा। तो रिचर्डसन के जो वेरिएशंस है ना, कटर्स हैं, जिस तरह से क्रीज को यूज करते हैं, वाइड ऑफ the crease जाते हैं, स्ट्रेट अलोंग साइड the stumps भी गेंदबाजी कर लेते हैं, तो ये सब वेरिएशंस आपको हेल्प करेंगे। रिचर्डसन के आ, साथ आप परसिस्ट कर सकते हैं। पैट कमिंस, क्योंकि देखिए ये जो टाइम है वो उनके लिए बहुत सुनहरा है। Pat Cummins as a character बहुत डिफरेंट है। जो फील्ड पे आपको लगता है ना कि अग्रेस अग्रेसिव फास्ट बॉलर है और हमेशा हाइप्ड अप रहते हैं, वैसे नहीं है Pat Cummins. Pat Cummins actually बहुत रिलैक्स रहते हैं। इनफैक्ट कभी-कभी जब इंटरनेशनल कैलेंडर उनके लिए खाली रहता है ना, तो वो अपने फार्म में चले जाते हैं। वहां पे फार्म में जाके गाय भैंसों के साथ टाइम बिताते हैं, थोड़ा रिलैक्स्ड होते हैं। पैट कमिंस का वो एक साइड है कि वो रीअसेस कर पाते हैं, थोड़ा सा टाइम लेते हैं और फिर अपना फुल जो पावर एनर्जी है वो देते हैं। वो मैच पे switch on switch off ability इनकी बहुत अच्छी है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि ये आपको पॉइंट्स बना के दे पाएंगे। इनके अलावा अगर आपके पास एक और बॉलर का ऑप्शन है तो वो फिर दुष्मंत चमीरा है। लास्ट गेम में भी मैंने कहा था कि इनके पास अब इन्होंने इतनी क्रिकेट खेल ली है कि अब ये श्रीलंका के जो हैं वो आउट एंड आउट लीडर बन सकते हैं as far as the bowling is concern. तो उस हिसाब से मैं इनको डेफिनेटली रखूंगा। लेकिन इनके अलावा श्रीलंका की तरफ से मैं आपको एक डिफरेंशियल पिक सजेस्ट करता हूं और वो है कि और वो है कि आप डेफिनेटली जो इनके स्पिनर हैं, बिल्कुल माहीश तीक्षणा, इनके साथ आप परसिस्ट कर सकते हैं। मैंने आपको पहले ही कहा कि मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में मुझे लगता है थोड़ा सा टर्न आपको देखने को मिलेगा और ये प्रकार की जो मिस्ट्री बॉलर होते हैं ना, उनको जब आप थोड़ा सा असिस्टेंस दे देते हैं पिच से तो ये और खतरनाक बन जाते हैं, क्योंकि इनका सीधा बॉल भी स्टंप पे लगता है, इनका टर्न हुआ बॉल भी बाहर से आके स्टंप पे लगेगा, तो ये जो है अटैक करेंगे बल्लेबाज को। ये एक डिफरेंशियल पिक हो गए। दूसरे डिफरेंशियल पिक अगर मैं आपको बात करूं तो आप किसके साथ जाना चाहेंगे? डिफरेंशियल नहीं, ये प्लेयर तो फॉर्म है, लेकिन यहाँ पे सेफ टीम में मैंने आपको नहीं बताया था, वो है ग्लेन मैक्सवेल। लास्ट गेम में भी बेहतरीन बल्लेबाजी की थी और इस ग्राउंड को अच्छी तरह से जानते हैं, इसीलिए जब भी बल्लेबाजी करने आएंगे ग्राउंड डायमेंशंस का पता है, किस तरफ से हिट लगा सकते हैं, और अगर गेंदबाजी का मौका मिले तो ऑब्वियसली पिच को अच्छे से पढ़ पाएंगे और गेंदबाजी अच्छी करेंगे होपफुली। तो ये आपके दोनों प्लेयर्स मैंने apart from the safe team बता दिए हैं और थोड़े से हाई क्रेडिट वाले प्लेयर है, आपको वो मैनेज करना पड़ेगा ग्लेन मैक्सवेल के साथ। अब क्विकली देखते हैं कि आपके कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शंस कौन है इस मैच के लिए। जॉश हेजलवुड का नाम आ रहा है कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन में। वही बात हो जाती है कि पावर प्ले के अंदर ही मैच जिता सकते हैं with the ball. Ashton Agar, क्योंकि इनके पास एबिलिटी है कि देखिए इनको यूज तो किया जाता है as a defensive option sometimes, लेकिन कभी-कभी ये टुवर्ड्स द डेथ भी गेंदबाजी कर लेते और वहां पे इनको ज्यादा विकेटें मिल सकती है। केन रिचर्डसन बिकॉज वो वेरिएशंस लेके आएंगे, स्लोअर वंस लेके आएंगे, चेंज ऑफ पेस लेके आएंगे, उसके लिए वो इफेक्टिव हो सकते हैं। एडम ज़ाम्पा इन कंडीशंस को पहचानते हैं, जानते हैं और उसी के लिए उनके पास एक एडेड एडवांटेज रहेगा। पाथुम निसंका क्योंकि टैलेंटेड है, हॉरिजॉन्टल बैट शॉट्स अच्छे खेल सकते हैं, इनिंग्स बिल्ड करना ये धीरे-धीरे सीख रहे हैं और होपफुली ये आपको पॉइंट्स बना के देंगे। ये आपके मल्टीप्लायर ऑप्शंस हो गए इस मैच के लिए। कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शंस आपको क्लियर कट मैंने बता दिया है। पिच एंड कंडीशंस एग्जैक्टली क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है वो भी मैंने आपको कंफर्म कर दिया है। करना बस आपको ये है, बहुत कम काम, काम करना है, क्योंकि बाकी half of the job is done. यहाँ पे आपको नॉलेज मिल गई है, बस अब वेट करना है कि कहाँ पे वो नॉलेज आप यूज करें। जैसे ही टॉस हो जाएगा ना, टॉस होने के बाद आप जाएंगे मोबाइल ऐप पे। हमारे मोबाइल ऐप अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो कोई टेंशन नहीं है, डिस्क्रिप्शन पे जाइए, इस वीडियो के आपको लिंक मिल जाएगा। तो download the mobile app right now. वो जब आप कर लेते हैं, और अगर आप हमारे वेबसाइट पे भी जाएंगे ना, तो आपको फिर भी वहां पे एक बार टीम्स हैव बीन अपडेटेड, आपको बेहतरीन ऑप्शंस मिलेंगे। आपको हेड टू हेड टीम चाहिए, आपको मीडियम रिस्क टीम चाहिए, आपको बैटिंग फोकस, बॉलिंग फोकस, कुछ भी चाहिए, वो सारा सब कुछ आपको वहीं पे एक ही जगह पे मिल जाएगा। और बात बाजूबात यह है कि अगर आप हमारी चैनल को फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता ही है कि रिसेंट पास्ट हमारे प्रेडिक्शंस बैंग ऑन रहे हैं यार, तो आपको वो सब का फायदा मिलेगा अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब कर लिया है। वीडियो को जरूर लाइक करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, कमेंट्स में हमारे साथ बात करते रहिए, बताते रहिए कि आपको आपकी स्टाइल ऑफ फैंटेसी गेमिंग कैसी है और आप हमसे कैसे मदद लेना चाहते हैं। All right, until next time we meet, from Babashish and the entire Fantasy Gully team, bye-bye.